Welcome to YouTube channel GK GS with Manish sir. आज 31 मई 2024 है और आज के जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर होंगी और उसके संदर्भ में जो स्टैटिक बनेंगी वो सभी मैं आपको इस वीडियो में करवाऊंगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम पिछले दिन के करंट अफेयर को रिवीजन करेंगे। विश्व भूख दिवस कब मनाया गया? 28 मई को। हाल ही में किसे UN military gender advocate of the year से सम्मानित किया गया है? मेजर राधिका सेन को। हाल ही में नाटो के छह देश किस देश के खिलाफ ड्रोन दीवार बनाने की योजना बना रहा है? तो रूस के खिलाफ। किस देश के पर्वतारोही सत्यदीप एक सीजन में दो बार माउंट एवरेस्ट और लाहोत्से पर चढ़ाई करने वाले पहले व्यक्ति बन गए हैं? तो भारत के। अप्रैल महीने के ICC player of the month कौन बने हैं? हेलियो मैथ्यूज और मोहम्मद वसीम बने हैं दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों, परमाणु सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? वियना में, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है, ये ऑस्ट्रिया है। भारतीय सेना ने हाइड्रोजन फ्यूल सेल बस के लिए किसके साथ समझौता किया है? आईओसीएल के साथ। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने कहा कार्बन फाइबर और प्रीपेक्स केंद्र का उद्घाटन किया है बेंगलुरु में। चलो लोकू फसल उत्सव किस राज्य में मनाया गया है? तो अरुणाचल प्रदेश में मनाया गया है। ये मैंने आपको पिछले दिन बताया था। आज अब हम शुरू करेंगे आज के महत्वपूर्ण करंट अफेयर को। और हमारा आज का पहला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय आलू दिवस कब मनाया गया है? अंतर्राष्ट्रीय आलू दिवस दोस्तों 30 मई को मनाया गया। कब मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय आलू दिवस? 30 मई को। दोस्तों केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान जो है ये शिमला में है। 30 मई को हिंदी पत्रकारिता दिवस भी मनाया गया है। देखो 30 मई को दो दिवस मनाए गए, अंतर्राष्ट्रीय आलू दिवस और हिंदी पत्रकारिता दिवस। दोस्तों देखो, उदंत मार्तंड भारत में प्रकाशित होने वाला पहला हिंदी समाचार पत्र था जो प्रकाशित हुआ था 30 मई 1826 को। दोस्तों 30 मई 1826 को यह प्रकाशित हुआ था, इसीलिए 30 मई को हिंदी पत्रकारिता दिवस भी मनाते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, अब देखो मई महीने में कौन-कौन से महत्वपूर्ण दिवस मनाए गए। अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस 1 मई, विश्व टूना दिवस 2 मई, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 3 मई, अंतर्राष्ट्रीय अग्निशमन दिवस 4 मई, कोयला खनिक दिवस 4 मई, अंतर्राष्ट्रीय नो डाइट दिवस 6 मई, विश्व अस्थमा दिवस 7 मई, विश्व एथलेटिक्स दिवस 7 मई, विश्व थैलीसीमिया दिवस 8 मई, विश्व रेड क्रॉस दिवस 8 मई, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 2024 दोस्तों 11 मई और 12 अक्टूबर को मनाया जाता है।
अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस 12 मई, अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस 15 मई, राष्ट्रीय लुप्त प्राय प्रजाति दिवस 17 मई, विश्व उच्च रक्तचाप दिवस 17 मई को मनाया गया है। मेरे दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस कब मनाया गया? 18 मई को। विश्व मधुमक्खी दिवस 20 मई, राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस 21 मई, विश्व शरणार्थी दिवस 20 मई, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 22 मई, अंतर्राष्ट्रीय मरखोर दिवस दोस्तों 24 मई को मनाया गया। विश्व कछुआ दिवस 23 मई, अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस कब मनाया गया है? तो 25 मई को मनाया गया। और विश्व भूख दिवस कब मनाया गया? तो 28 मई को मनाया गया है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, anti radiation missile Rudram two का सफलतापूर्वक किस राज्य के तट पर परीक्षण किया गया है? एंटी रेडिएशन मिसाइल है रुद्र दो, इसका सफलतापूर्वक दोस्तों किस राज्य के तट पर परीक्षण किया गया सफलतापूर्वक दोस्तों? तो ओडिशा के तट पर किया गया है। ओडिशा भारत का एक तटवर्ती राज्य है। दोस्तों, भारत के नौ तटवर्ती राज्य हैं। वो नौ तटवर्ती राज्य के नाम एक बार आप ध्यान से सुनना। गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, ओडिशा, आंध्र प्रदेश और पश्चिम बंगाल, ये भारत के तटवर्ती राज्य हैं दोस्तों। दोस्तों आप बताओ कमेंट बॉक्स में कि भारत के सबसे बड़े तटवर्ती राज्य कौन है? तो दोस्तों रुद्रम टू का सफलतापूर्वक परीक्षण कहाँ किया गया? ओडिशा के तट पे किया गया है। अच्छा, रुद्रम टू को डेवलप किसने किया है? तो डीआरडीओ ने किया है, जिसका फुल फॉर्म है defence research and development organisation, और इस डीआरडीओ का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। डीआरडीओ की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अंठावन को। डीआरडीओ का मोटो है strengths origin is in science. कभी-कभी एग्जाम में इसका मोटो संस्कृत में पूछता है, तो संस्कृत में इसका मोटो है बलस्य मूलम विज्ञानम। डीआरडीओ के चेयरमैन समीर वेंकटपति कामत हैं, जिनका कार्यकाल अभी हाल ही में एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अब देखो हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में भारतीय वायुसेना अभ्यास रेड फ्लैग 24 में भाग लेने के लिए किस देश में पहुंची है? भारतीय वायुसेना अभ्यास रेड फ्लैग चौबीस, दो हज़ार चौबीस में भाग लेने के लिए किस देश में पहुंची है? तो ये दोस्तों अमेरिका के अलास्का में पहुंची है। कहाँ पहुंची है? अमेरिका के अलास्का में। इस अभ्यास का आयोजन जो हो रहा है वो अमेरिका के अलास्का में होगा। इसमें शामिल देश जो है वो अमेरिका है, ब्रिटेन है, ऑस्ट्रेलिया है और भारत है दोस्तों। तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा, ब्रिटेन की राजधानी है लंदन, फ्रांस की राजधानी है पेरिस और अमेरिका की राजधानी है वॉशिंगटन दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों, भारतीय वायुसेना के प्रमुख कौन है? इसका जवाब दो आप कमेंट बॉक्स में। मेरे दोस्तों देखो, अमेरिका की राजधानी है वॉशिंगटन, अमेरिका के राष्ट्रपति है जो बाइडन, अमेरिका के उपराष्ट्रपति है कमला हैरिसन दोस्तों, और अमेरिका और कनाडा के बीच है उनचासवीं समांतर रेखा। मेरे प्यारे दोस्तों देखो, ताजे पानी की दुनिया की सबसे बड़ी झील सुपीरियर झील अमेरिका में है। सबसे छोटी नदी दोस्तों दुनिया की डी नदी अमेरिका में है। संविधान निर्माण करने वाला दुनिया का पहला देश अमेरिका है। चंद्रमा पर मानव भेजने वाला प्रथम व्यक्ति अमेरिका है और चंद्रमा पर मानव भेजा गया था दोस्तों अपोलो 11 के द्वारा और जाने वाले प्रथम व्यक्ति थे नील एंगस्ट्रॉम। कौन थे दोस्तों? नील एंगस्ट्रॉम, जो चंद्रमा पर गए थे 1969 को। मेरे प्यारे दोस्तों, अमेरिका का राष्ट्रीय चिन्ह है गोल्डन रॉड। उनचासवीं समांतर रेखा अमेरिका और कनाडा के बीच है। उनचासवीं समांतर रेखा कौन से दो देश के बीच है? तो अमेरिका और कनाडा के बीच। और तीसवीं समांतर रेखा उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच है। दोस्तों, हिंडनबर्ग रेखा ये किस दो देश के बीच है, ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। स्टैचू ऑफ लिबर्टी न्यूयॉर्क में है। उत्तरी ध्रुव पर जाने वाला दुनिया का प्रथम व्यक्ति था रॉबर्ट पियरी, जो अमेरिका का था। सिटी ऑफ गोल्डन गेट के नाम से जानते हैं सैन फ्रांसिस्को को, और गगनचुंबी का इमारत नगर के नाम से जानते हैं अमेरिका के न्यूयॉर्क राज्य को। दोस्तों मेरे प्यारे दोस्तों, तो ये मैंने आपको बताया अमेरिका के संदर्भ में स्टैटिक प्रश्न। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश की क्रिकेट खिलाड़ी सोफी एलेक्स्टोन, हाल ही में किस देश की क्रिकेट खिलाड़ी सोफी एलेक्स्टोन सौ वनडे क्रिकेट, सौ वनडे विकेट लेने वाले लेने में सबसे तेज रिकॉर्ड बनाया है? सौ वनडे विकेट लेने में सबसे तेज रिकॉर्ड जो बनाया है वह किसने बनाया है दोस्तों? तो वो बनाया है सोफी एलेक्स्टोन ने, जो कहाँ की है? तो इंग्लैंड की है दोस्तों। कहाँ की है? या इंग्लैंड की है। अब दोस्तों इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल जो है ये क्रिकेट की सर्वोच्च संस्था है जो दुनिया में क्रिकेट को कंट्रोल करती है। तो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आईसीसी का हेडक्वार्टर है दुबई में, और आईसीसी की स्थापना हुई थी पंद्रह जून उन्नीस सौ नौ को। आईसीसी के चेयरमैन है ग्रेग बार्कले और डिप्टी चेयरमैन है इमरान ख्वाजा। इसके सीईओ कौन है आईसीसी के? जियोफ एलर्डिस हैं आईसीसी के सीईओ दोस्तों। अब जानेंगे दोस्तों इंग्लैंड के बारे में। इंग्लैंड अर्थात इंग्लैंड को यूके के नाम से जानते हैं, ब्रिटेन के नाम से जानते हैं। यूनाइटेड किंगडम की राजधानी क्या है? लंदन, और लंदन है टेम्स नदी के किनारे। दोस्तों यहाँ की करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग और यहाँ के पीएम है ऋषि सुनक। एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ है? लंदन में। राष्ट्रमंडल का मुख्यालय लंदन में है और अंतर्राष्ट्रीय समुद्री व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो लंदन में है मेरे प्यारे दोस्तों। और लंदन कौन से रिवर के किनारे है ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में तीस मई को गोवा ने अपना स्थापना दिवस मनाया है, तो इसकी स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1987 को गोवा की स्थापना की गई थी और गोवा ने अपना स्थापना दिवस 30 मई को मनाया है, क्योंकि 30 मई उन्नीस सौ सतासी को गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। मेरे प्यारे लाल एवं लालियो, ये आपको इमेज में दिख रहा होगा, यही है दोस्तों गोवा का दूध सागर झरना। कौन सा झरना दोस्तों? दूध सागर झरना दोस्तों कहाँ पर है? तो गोवा में है। गोवा में एक झील भी है, नंदा झील। कौन सा झील? नंदा झील गोवा में ही है दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों अब देखो गोवा, गोवा की राजधानी क्या है? पणजी है। गोवा के गवर्नर है पी एस श्रीधरन पिल्लई और गोवा के मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत।
मेरे दोस्तों, गोवा में राज्यसभा एक है और लोकसभा दो है। गोवा में विधानसभा सीट चालीस है और मिजोरम में भी विधानसभा सीट चालीस है दोस्तों। गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? उन्नीस दिसंबर को, क्योंकि उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ को गोवा को पुर्तगाल से आज़ाद किया गया था। <coughs> गोवा स्थापना दिवस दोस्तों तीस मई को मनाया जाता है, क्योंकि तीस मई उन्नीस सौ सतासी को गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था और गोवा भारत का पच्चीसवां राज्य बना स्थापना के अकॉर्डिंग। बोंडला वन्य जीव अभ्यारण्य, भगवान महावीर वन्य जीव अभ्यारण्य, मांदी वन्य जीव अभ्यारण्य, नेत्रावली वन्य जीव अभ्यारण्य, राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान ये पणजी में है। और दुनिया दोस्तों भारत का भारत का सबसे बड़ा गिरजाघर चर्च जो है ये सेंट कैथेड्रल है जो गोवा में ही है। दाबोली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा गोवा के दाबोली में है। दूध सागर झरना मांडोवी नदी पर है और गोवा की जीवन रेखा जो बोला गया है ये मांडोवी नदी को बोला गया है। और नंदा झील कहाँ है? गोवा में। गोवा दोस्तों, गोवा की सीमा सबसे छोटी तटवर्ती वाली है। सबसे छोटा तटवर्ती राज्य कौन सा है? तो गोवा है दोस्तों। गोवा की सीमा लगती है दो राज्य से, एक तरफ से महाराष्ट्र है और एक तरफ से दोस्तों कर्नाटक है। तो मेरे लाल एवं लालियों, हम आगे बढ़ते हैं और हमारा अगला प्रश्न है, सदा तनसकी सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच राजस्थान के महाजन में आयोजित किया गया है? सदा तनसकी सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच राजस्थान के महाजन में आयोजित हुआ है? तो भारत और सऊदी अरब के बीच दोस्तों यह अभ्यास होता है। तो मेरे दोस्तों राजस्थान, मैंने आपको दो दिन पहले भी राजस्थान के बारे में बताया था। तो दोस्तों आप बता दो अभी कमेंट बॉक्स में राजस्थान के बारे में, राजस्थान के प्रमुख नेशनल पार्क को आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। हमारा अगला प्रश्न है, भारत का पहला शहरी रोपवे किस शहर में अगस्त 2024 तक बनकर तैयार हो जाएगा? भारत का पहला शहरी रोपवे दोस्तों, भारत का पहला शहरी रोपवे किस शहर में अगस्त 2024 तक बनकर तैयार हो जाएगा? तो वाराणसी में दोस्तों। और वाराणसी जो आपका है ये गंगा रिवर के किनारे है। वाराणसी कौन से नदी के किनारे है? गंगा नदी के किनारे है। वाराणसी में ही दोस्तों लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। दोस्तों लखनऊ है गोमती नदी के किनारे, अयोध्या है सरयू नदी के किनारे और कानपुर भी गंगा नदी के किनारे ही है दोस्तों। तो मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, अब जानते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में कि उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ। उत्तर प्रदेश के गवर्नर कौन है? योगी आदित्यनाथ हैं। और दोस्तों उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? सॉरी मेरे लाल एवं लालियों, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री है योगी आदित्यनाथ और गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। यहाँ पे राज्यसभा इकतीस है और लोकसभा अस्सी है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, हस्तिनापुर राष्ट्रीय उद्यान, रानीपुर वन्य जीव अभ्यारण्य, चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य, सुर सरोवर वन्य जीव अभ्यारण्य, बखीरा वन्य जीव अभ्यारण्य, पीलीभीत राष्ट्रीय उद्यान, अमानगढ़ बाघ रिजर्व और लाख बहोसी पक्षी अभ्यारण्य जो आपका है ये उत्तर प्रदेश में है। फिर से एक बार सुन लो, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, हस्तिनापुर राष्ट्रीय उद्यान, रानीपुर वन्य जीव अभ्यारण्य, चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य, सुर सरोवर वन्य जीव अभ्यारण्य, बखीरा वन्य जीव अभ्यारण्य, पीलीभीत राष्ट्रीय उद्यान, अमानगढ़ बाघ रिजर्व और लाख बहोसी पक्षी अभ्यारण्य जो आपका है ये उत्तर प्रदेश में है। चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा लखनऊ में है और लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? तो वाराणसी में है। वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अयोध्या में है दोस्तों। भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान कानपुर में है। भारतीय दलहन शोध कर लेना यहाँ पे, भारतीय दलहन शोध संस्थान कानपुर में है। औद्योगिक विश्व विज्ञान अनुसंधान केंद्र लखनऊ में है। केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान केंद्र लखनऊ में है। बीरबल सहनी जीवाश्म विज्ञान संस्थान लखनऊ में है। सीडीबी का हेडक्वार्टर कहाँ है? लखनऊ में दोस्तों। और सीडीबी की स्थापना हुई थी 2 अप्रैल 1990 को। राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा कानपुर में है। नवाबों का शहर लखनऊ दोस्तों कहा गया है। उत्तर भारत का मानचेस्टर कानपुर को कहा गया है। और दोस्तों ध्यानचंद स्टेडियम कहाँ है? तो लखनऊ में है ध्यानचंद स्टेडियम। अच्छा दोस्तों, ग्रीन पार्क स्टेडियम भी उत्तर प्रदेश में ही है। तो उत्तर प्रदेश के किस शहर में है ग्रीन पार्क स्टेडियम, जरा ये आप बता दो कमेंट बॉक्स में। मैंने दोस्तों बताया उत्तर भारत का मानचेस्टर उपनाम है कानपुर का, दक्षिण भारत का मानचेस्टर कहा गया कोयम्बटूर को, और भारत का मानचेस्टर कहा गया है किसे, तो ये आप बताओ कमेंट बॉक्स में। मेरे प्यारे लाल एवं लालियो, हमारा आठवां प्रश्न है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस कब मनाया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस दोस्तों 30 मई को मनाया गया है। कब मनाया गया? 30 मई को। नेपाली तेंजिंग नोर्गे और न्यूजीलैंड के एडमंड हिलेरी की याद में अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस 30 मई को मनाया जाता है, क्योंकि 30 मई उन्नीस सौ तिरपन को ये दोनों माउंट एवरेस्ट पर जाने वाले प्रथम व्यक्ति थे। दोस्तों तेंजिंग नोर्गे, मैं अभी नेपाली बोला, आप कंफ्यूज हो गए होंगे कि भारत कहीं कहीं लिखा रहता है दोस्तों। तो तेंजिंग नोर्गे दोस्तों जो थे, इनको भारत की नागरिकता मिल गई थी, याद रखना दोस्तों। देखो पहली बार यह दिवस कब मनाया गया था? 30 मई को मनाया गया था पहली बार यह दिवस। देखो अब माउंट एवरेस्ट दोस्तों, तो देखो माउंट एवरेस्ट जो आपका है ये नेपाल में है, जिसकी ऊंचाई है अठासी उनचास मीटर, और माउंट एवरेस्ट का अन्य नाम है चोटी पंद्रह। इसको तिब्बत में कहा गया है कोलोलंगमा और नेपाल में कहा गया है सागर माथा। इसे पृथ्वी का तीसरा ध्रुव के नाम से भी जानते हैं। सर्वप्रथम यहाँ पर जाने वाले व्यक्ति थे एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे, जो उन्नीस सौ तिरपन में गए थे, तीस मई उन्नीस सौ तिरपन को। दो बार सर्वप्रथम गए थे नोवांग गोम्बू, जो उन्नीस सौ तिरसठ में गए थे, उन्नीस सौ पैंसठ में गए थे। प्रथम अमेरिकी थे जिम बहिटकर, उन्नीस सौ तिरसठ में गए थे। प्रथम महिला थी जुनको तेबई दुनिया में जाने वाली माउंट एवरेस्ट पर, जो जापान की थी, उन्नीस सौ पचहत्तर में गई थी। और प्रथम भारतीय महिला थी बछेंद्री पाल, जो उन्नीस सौ चौरासी में माउंट एवरेस्ट पर गई थी। मेरे लाल एवं लालियो, तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये मैंने आपको बताया माउंट एवरेस्ट के बारे में। मेरे लाल एवं लालियो, देखो हमारा दोस्तों मई महीना दोस्तों खत्म हो चुका है और मैं आपको मई महीने के करंट अफेयर को परसों करवाऊंगा, अर्थात दोस्तों मैं आपको करवाऊंगा दो तारीख को। दोस्तों दो तारीख को मैं आपको मई महीने के करंट अफेयर, या एक तारीख को, सॉरी दोस्तों मैं एक तारीख को, एक तारीख को मैं दोस्तों आपको करवाऊंगा मई महीने के महत्वपूर्ण करंट अफेयर को ध्यान रखना रात आठ बजे। तो हाल ही में दोस्तों कल जो मैंने आपसे तीन प्रश्न किया था वो प्रश्न था हमारा, हाल ही में नेपाल ने अपना सत्रहवां गणतंत्र दिवस कब मनाया? अट्ठाईस मई को। हाल ही में चर्चे में रहा विरूपाक्ष मंदिर किस राज्य में है? कर्नाटक में है। किस राज्य सरकार ने एक साल के लिए गुटखा और पान पर प्रतिबंध लगाया है? तो तेलंगाना ने दोस्तों। किसने? तेलंगाना ने। मेरे लाल एवं लालियों याद रखना, मैं आपको एक जून 2024 को रात आठ बजे पूरे मई महीने के महत्वपूर्ण करंट अफेयर को करवाऊंगा और स्टैटिक भी करवाऊंगा। तो ध्यान से दोस्तों आप आठ बजे आ जाना, मैं आपको यूट्यूब पे करवाने वाला हूं करंट अफेयर जून मई महीने का दोस्तों एक जून 2024 को। दोस्तों अप्रैल महीने के ICC player of the month कौन बने हैं? परमाणु सुरक्षा और अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ है? भारतीय सेना ने हाइड्रोजन फ्यूल सेल बस के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो इस तीनों प्रश्न का जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको दोस्तों। ये था हमारा आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर। जानकारी कैसी लगी इसका फीडबैक आप अवश्य कमेंट बॉक्स में देना। Thank you so much मेरे प्यारे लाल एवं लालियों।